नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। और आज हम करेंगे CHEMISTRY की क्लास, ठीक है। आज से आपकी पहली क्लास है, ये PNST के लिए भी काम आएगी, एएनएम के लिए भी काम आएगी, छत्तीसगढ़ बीएससी के लिए भी काम आएगी और नीट के लिए भी काम आएगी, ठीक है। ये सारी क्लासें चैप्टर वाइज सिलेबस के अनुसार है। तो आज हम करेंगे 20 से 30 क्वेश्चन। अगर वीडियो आपको पसंद आता है और डेली क्लास में ज्वाइन होना है तो आप इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। कल से, आज से आपकी लाइव क्लास स्टार्ट हो गई है, ये आज आपकी पहली क्लास है, ठीक है। इसका टाइम रहेगा मॉर्निंग में आठ बजकर पंद्रह मिनट पर, ठीक है। जिनको क्लासें नहीं मिलती हैं वो मुझे व्हाट्सअप पर मैसेज कर सकते हैं। आज हम करेंगे तनु घोल विलयन का पहला क्वेश्चन। लिखा हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा अणुसंख्य गुण नहीं है? परासरण दाब है, क्वथनांक है, वाष्प दाब नहीं है। ऑप्शन आपका सी वाला आ जाएगा। अगले नंबर का क्वेश्चन लिखा हुआ है कुहासा कोलाइड विलयन में, कुहासा कोलाइड विलयन में क्या होता है बताइए। कुहासा कोलाइड विलयन में द्रव्य कण गैस में मिश्रित हो जाते हैं, द्रव्य कण जो होते हैं गैस में परीक्षित हो जाते हैं। ऑप्शन आपका ए वाला आ जाएगा। अगले नंबर का क्वेश्चन है निम्नलिखित में से ऐसा कौन सा जोड़ा है जो आदर्श घोल का निर्माण नहीं करता? आदर्श घोल का निर्माण कौन सा नहीं करता है? तो आदर्श घोल का निर्माण करेगा सी सिक्स एक्स सिक्स, ये भी करेगा और ये भी करेगा। ऑप्शन है डी वाला C H three two C O और सी सी आई फोर, ये आदर्श गैस घोल का निर्माण नहीं करता। निम्नलिखित में से कौन अर्ध परागम झिल्ली से निकल पाते हैं? अर्ध परागम झिल्ली से कौन निकल पाते हैं बताइए। अर्ध परागम झिल्ली से निकल पाते हैं, वेरी कौन अर्ध परागम झिल्ली से निकल पाते हैं? वो होते हैं विलायन के अणु। विलायन के अणु जो हैं वो अर्ध परागम झिल्ली से निकल पाते हैं। किसका हिमांक अवनमन अधिक होगा? किसका हिमांक अवनमन अधिक होगा? Very good, K two S O four, इसका हिमांक अवनमन जो होता है वो अधिक होता है। अगले नंबर का क्वेश्चन, मोललता को व्यक्त किया जाता है। मोललता को किसमें व्यक्त किया जाएगा? मोललता को किसमें व्यक्त किया जाता है? आप सभी को पता है कि सर मोललता को जो है हम मोल किलोग्राम में व्यक्त करते हैं। किसमें? मोललता को है मोल किलोग्राम में व्यक्त करते हैं। अगला क्वेश्चन, तो मोललता सी वाला आ जाएगा। अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है कि प्रथम कोटि अभिक्रिया के वेग स्थिरांक की इकाई, प्रथम कोटि अभिक्रिया के वेग स्थिरांक की इकाई क्या हो जाएगी?
प्रथम कोटि अभिक्रिया के वेग स्थिरांक की इकाई जो हो जाएगी वो हो जाएगी कौन सी हो जाएगी? S minus one. अगले नंबर का क्वेश्चन लिखा हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सा आयन जलीय घोल में सबसे अधिक स्थायी है? निम्न में से कौन सा आयन, मैं मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन भी लेकर आया हूं। निम्न में से कौन सा आयन जलीय घोल में सबसे अधिक स्थायी? बारह नंबर का क्वेश्चन आ जाएगा बी वाला, C R three plus, C R three plus. चलिए अगले नंबर का क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, जलीय विलयन में किस क्षारीय धातु का सबसे अधिक अवकारक शक्ति होती है? जलीय विलयन में किस क्षारीय धातु की सबसे अधिक अवकारक शक्ति होगी? तेरह नंबर का क्वेश्चन, वेरी वेरी गुड, तेरह नंबर का बिल्कुल आ जाएगा। जलीय विलयन में किस क्षारीय धातु की सबसे अधिक अवकारक शक्ति होती है? तो आपकी हो जाएगी ऑप्शन ए वाला, एल आई. सांद्रण इकाई जो तापक्रम से स्वतंत्र है, सांद्रण इकाई जो तापक्रम से स्वतंत्र है, मोलरता, सामान्यता, मोललता या द्रव्यमान। सांद्रण इकाई जो तापक्रम से स्वतंत्र है वो हो जाएगी आपकी मोललता, मोललता, ऑप्शन आपका सी वाला आ जाएगा। अगले नंबर का क्वेश्चन आपके सामने क्या लिखा हुआ है, और अणुसंख्य गुणधर्म विधि से, अणुसंख्य गुणधर्म विधि से प्रोटीन तथा बहुलक का अणुभार ज्ञात करने की सबसे अच्छी विधि कौन सी हो जाएगी? अणुसंख्य गुणधर्म विधि से प्रोटीन तथा बहुलक का अणुभार ज्ञात करने की सबसे अच्छी विधि जो हो जाएगी वो हो जाएगी परासरण दाब हो जाएगा। क्या हो जाएगा? परासरण दाब हो जाएगा। अगले नंबर का क्वेश्चन है, 25 डिग्री सेल्सियस पर निम्नलिखित में से किस पदार्थ के 0.1 मिलियन घोल का परासरण दाब सबसे अधिक होगा? 25 डिग्री सेल्सियस पर निम्नलिखित में से किस पदार्थ के 0.1 मिलियन घोल का परासरण दाब सबसे अधिक होगा? वेरी वेरी गुड, 18 नंबर का क्वेश्चन बिल्कुल आपका आ जाएगा, वो हो जाएगा 25 डिग्री सेल्सियस पर हो जाएगा आपका C A C L two, C A C L two. विलयन जिसमें परासरण दाब समान ताप पर समान होते हैं, कौन सा विलयन जिसमें परासरण दाब समान ताप पर समान होंगे? विलयन जिसमें परासरण दाब समान ताप पर समान होंगे, ऐसा कौन सा विलयन बताइए? समपरासरी, समपरासरी। B A C L two, N A C L और C six H two L O six glucose के सममोलर विलयन के परासरण दाब किस क्रम में होंगे?
B S C L two, N A C L, C six H two O six, option A आ जाएगा। निम्नलिखित में से किसमें विलयन का अणुसंख्य गुणधर्म नहीं है? वीडियो बहुत अच्छे क्वेश्चन लाया हूं आज, एक बार जरूर बताएं। निम्नलिखित में से किसमें विलयन का अणुसंख्य गुणधर्म नहीं है? तो पृष्ठ तनाव में। किसमें? पृष्ठ तनाव में। विलयन में विलय की मोलरता किस यूनिट में व्यक्त होती है? विलयन में विलय की मोलरता किस यूनिट में व्यक्त होगी बताइए। तीस नंबर, बिल्कुल सही जवाब। विलयन में विलय की मोलरता जो होती है मोल किलोग्राम विलायक में। किसमें? मोल किलोग्राम विलायक। सिल्वर क्लोराइड, सिल्वर क्लोराइड को सोडियम क्लोराइड विलयन में विलयता समान ताप पर उसकी जल में विलयता से कम होती है, इसका क्या कारण है? इसका कारण क्या है? थर्टी वन नंबर का, थर्टी वन नंबर का बिल्कुल आपका आ जाएगा ऑप्शन आ जाएगा बी वाला, सम आयन प्रभाव, सम आयन प्रभाव। निम्नलिखित में से किसकी गणना के लिए उपयुक्त है? बेचमैन थर्मामीटर, सी वाला, तापक्रम में अंतर के लिए। क्वथनांक, क्वथनांक स्थिरांक किसी भी विलयन, क्वथनांक स्थिरांक किसी भी विलयन के क्वथनांक के बराबर होता है जब तनु विलयन की मोलरता सांद्रता जो होगी वो आपकी शून्य हो जाएगी, नहीं इकाई में परिवर्तित हो जाएगी, इकाई में परिवर्तित हो जाएगी। उष्मा और विद्युत का अच्छा चालक बताइए भाई, उष्मा और विद्युत का अच्छा चालक, उष्मा और विद्युत का अच्छा चालक, थर्टी फाइव नंबर का क्वेश्चन। उष्मा और विद्युत का अच्छा चालक जो होता है वो होता है ग्रेफाइट। अगले नंबर का क्वेश्चन, उष्मा और विद्युत का अच्छा चालक, उष्मा और विद्युत का अच्छा चालक जो हो जाएगा वो ग्रेफाइट हो जाएगा। राउल्ट के नियम के अनुसार वाष्प दाब का अपेक्षित अवनमन किससे अवक्षेपित है? राउल्ट के नियम के अनुसार वाष्प दाब थर्टी सेवन नंबर का बिल्कुल आपका सही आंसर के विलयन के मोल प्रभाव के बराबर होता है। राउल्ट के नियम के अनुसार वाष्प दाब का अपेक्षित अवनमन जो होता है वो विलयन के मोल के प्रभाव के बराबर होगा। ये रहने दो। परासरण दाब की इकाई, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन आज का, ठीक है। परासरण दाब की इकाई जो हो जाएगी ए टी एम हो जाएगी। ये आज मैंने आपको बीस से पच्चीस क्वेश्चन करवाए हैं। वीडियो अगर पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना है और डेली की फ्री क्लास में जुड़ना चाहते हैं तो इस नंबर पर व्हाट्सअप कर देना है। आज से आपकी पहली क्लास है। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।